नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Vedant Learningpoint पे। आज आप सभी के लिए deled सेकेंड ईयर के सातवें प्रश्न पत्र पर्यावरणीय अध्ययन छः इकाइयाँ हैं इसमें सभी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप सभी के लिए लेके आई हूँ। जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं वो सारे आपके लिए यहाँ पे हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे अच्छे अंक पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पर आपको वही सारे प्रश्न बताए जाते हैं जो आपके पेपर में आने की संभावना रहती है। पिछली बार बहुत सारे बच्चों ने यहाँ से अच्छे अंक प्राप्त किए थे, बहुत सारे क्वेश्चन उनके आए थे जो यहाँ पर बताए गए थे। आइए शुरू करते हैं। पहली इकाई है इकाई एक, पर्यावरण अध्ययन की अवधारणाएं। पहला प्रश्न है इसमें, पर्यावरण वह बाह्य शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह परिभाषा है जे एस रॉस की। ये एक नंबर में एक वाक्य में उत्तर दीजिए में भी आ सकती है परिभाषा कि पर्यावरण की परिभाषा लिखिए तो आप लिख दीजिएगा। पर्यावरण उन सभी बाहरी शक्तियों एवं प्रभावों का वर्णन करता है जो प्राणी जगत के जीवन, स्वभाव, व्यवहार, विकास और परिपक्वता को प्रभावित करता है। यह परिभाषा है डगलस और हॉलैंड की। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण के घटकों को विभाजित किया गया है, छह वर्गों में विभाजित किया गया है, सी सही हो जाएगा। पर्यावरण की गुणवत्ता के प्रति चिंता के सुविज्ञ दृष्टिकोण का विकास करना ही पर्यावरण शिक्षा है, यह परिभाषा स्वान ने दी है। देखिए, पर्यावरण की परिभाषा आपकी आती ही आती है। ब्लूम ने पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्यों को बांटा है, तो इन्होंने तीन भागों में बांटा है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण शिक्षा मानव का एक सामाजिक प्राणी के रूप में अध्ययन करना है। यह मानव से एवं उसके वातावरण से संबंधित है। पर्यावरण शिक्षा का यह अर्थ है एन सी ई आर टी के अनुसार। यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। प्रकृति का अनुसरण करो कहा था, ये रूसो ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण शिक्षा के इस पक्ष में उन उद्देश्यों को रखा गया है जो बौद्धिक कौशल और क्षमताओं के ज्ञानात्मक विकास की पहचान के लिए आवश्यक होता है, यह कहा गया है। यह ज्ञानात्मक पक्ष में कहा गया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। एक ही विषय वस्तु के माध्यम से बच्चों को तीन विषय भाषा, गणित व पर्यावरण अध्ययन सिखा पाना कहलाता है एकीकृत पाठ्यक्रम। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। पर्यावरणीय खेल से बालक रहता है, सक्रिय रहता है, ए यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वन शिक्षा संस्थान स्थित है, देहरादून में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। पर्यावरण से आशय है जीव जंतु, पेड़ पौधे, अजैविक घटक, उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का ग्रह है जिस पर जीवन संभव है, तो यह है पृथ्वी। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ये सारे आंसर है, मैच कर लीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगे तो गूगल से सर्च कर लीजिएगा। इकाई नंबर दो, बच्चों के विचारों को समझना। पहला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है, ये पियाजे ने दिया था। विज्ञान शिक्षण के उद्देश्य निर्धारण के आधार पर स्तंभ कितने हैं? तीन है। ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा। विधाओं को प्रदर्शित करने के लिए एक माध्यम है पुस्तक, डी सही रहेगा। विज्ञान शिक्षण के माध्यम से बालकों की अभिरुचि को बनाना है वैज्ञानिक, बी सही रहेगा। विज्ञान शिक्षण के उद्देश्यों के निर्धारण के आधार स्तंभ है ए बालक। अगला प्रश्न है, विज्ञान शिक्षक अन्य शिक्षक से किस प्रकार भिन्न होता है? उसमें ध्यान केंद्रित करने की क्षमता अधिक होती है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विज्ञान शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है प्रायोगिक प्रदर्शन, यहाँ पर ए सही हो जाएगा। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से विकसित होने वाला है सुस्पष्टता, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्राथमिक कक्षाओं में विज्ञान शिक्षण की उत्तम विधि है समस्या निवारण विधि, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। विज्ञान शिक्षण की सबसे अच्छी विधि है अन्वेषण विधि, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। पर्यावरण का प्रकार है प्राकृतिक पर्यावरण, सामाजिक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण, उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वायगोत्स्की के परिप्रेक्ष्य में अधिगम का स्थान निर्धारण है खेल, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मनोवैज्ञानिक परीक्षण है व्यक्तित्व परीक्षण, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। पर्यावरण शिक्षा के उद्देश्य हैं ज्ञान तथा समझ, जागरूकता, कौशल, उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। मानव के लिए पर्यावरण शिक्षा आवश्यक है पर्यावरण संरक्षण हेतु, सामाजिक एवं आर्थिक विकास हेतु, वैज्ञानिक विकास हेतु, उपयुक्त सभी इसका आंसर डी हो जाएगा। जंतु विज्ञान के अंतर्गत पर्यावरण शिक्षा का क्षेत्र है, तो ऑप्शन नंबर सी जंतुओं का वर्गीकरण यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रीति रिवाज तथा परंपराएं किस विज्ञान के अंतर्गत पर्यावरण शिक्षा का क्षेत्र है? तो यहाँ पर हो जाएगा समाजशास्त्र। ये सारे आंसर है, मैच कर लीजिएगा। चलते हैं अगली इकाई की तरफ। अगली इकाई है इकाई नंबर तीन, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण और आकलन। पहला प्रश्न है इसमें, नक्शा पृथ्वी और उसके किसी भाग का प्रस्तुतिकरण होता है, द्विआयामी होता है, बी यहाँ पर सही हो जाएगा।
सीखने वाले ने कितनी गहराई से क्या व कितना सीखा मापा जा सकता है मूल्यांकन द्वारा। इस पर बच्चे अपना अभ्यास कर सकते हैं एवं शिक्षक भी बच्चों को लिखकर समझा सकते हैं। यह ब्लैक बोर्ड पर हो सकता है। बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह विधि जिसके अंतर्गत कोई भी कार्य पूर्णतः लगन के साथ सामाजिक परिवेश में किया जाता है कहलाती है प्रोजेक्ट विधि। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्वयं की परिभाषा में किसी घटना या परिस्थिति को समझाना कहलाता है, विश्लेषण कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कौशल के प्रकार हैं, दो प्रकार होते हैं कौशल के, तो यहाँ पर ए सही हो जाएगा आपका। विज्ञान पाठ को रोचक बनाने के लिए बहुधा प्रयोग में लाते हैं, तो विज्ञान को पढ़ाने के लिए जो है चार्ट्स, मॉडल्स, प्रोजेक्टर, उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, दृश्य श्रव्य सामग्री के प्रदर्शन में बालकों की ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग होता है जिससे अर्जित ज्ञान होता है, तो वो होता है ऑप्शन नंबर डी, सुलभ एवं स्थायी। अगला प्रश्न है, प्राथमिक कक्षाओं में विज्ञान किट का प्रयोग आवश्यक है क्योंकि वह कठिन अवधारणा सरल तरीके से समझाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विधाओं को प्रदर्शित करने के लिए एक माध्यम है, तो ये पुस्तक, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये सारे आंसर हैं, मैच कर लीजिएगा। किसी क्वेश्चन में डाउट लगे तो गूगल पर सर्च कर लीजिएगा। इसके बाद अगली इकाई है आपकी इकाई नंबर चार, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण की तैयारी। पहला प्रश्न है इसमें, इकाई सावधानी पूर्वक चयनित विषय वस्तु की रूपरेखा है जो कि विद्यार्थियों की रुचियों और आवश्यकताओं के अनुसार अलग कर दी गई है। यह परिभाषा है शेमफोर्ड ने दी है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कक्षा में जाने से पूर्व अध्यापक को पूरी तैयारी कर लेनी चाहिए क्योंकि शिक्षक की प्रगति के लिए कोई अन्य बात इतनी बाधक नहीं है जितनी की योजना की अपूर्व तैयारी। ये कहा है डेविस ने। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पाठ्य योजना की पंचपदीय प्रणाली है, ये हर्बर्ट ने दी है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पर्यावरण शब्द का अभिप्राय उन सभी बाहरी शक्तियों और तत्वों से है जो प्राणी को आजीवन प्रभावित करता है। यह परिभाषा है वुडवर्थ की। अगला प्रश्न है, पर्यावरण उन सभी बाहरी शक्तियों एवं प्रभावों का वर्णन करता है जो प्राणी जगत के जीवन, स्वभाव, व्यवहार, विकास और परिपक्वता को प्रभावित करती है। परिभाषा है डगलस एवं रोमन हॉलैंड की। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वाहन से निकलने वाला धुआं आता है, वायु प्रदूषण में आता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। पाठ्य पुस्तक का कार्य होता है कक्षा कार्य को आगे बढ़ाने के लिए, गृह कार्य करने के लिए, कक्षा में विचार विमर्श को प्रोत्साहन देने के लिए। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रेडियोधर्मी तत्व है, तो जो रेडियोधर्मी तत्व है ये यूरेनियम है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, मूल्यांकन होता है तो लिखित भी होता है, मौखिक भी होता है, प्रयोगात्मक भी होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विज्ञान प्रयोगशाला में मुख्य सावधानी क्या रखनी चाहिए? किसी पदार्थ को चखना नहीं चाहिए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। ये सारे आंसर हैं, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, डाउट लगे तो गूगल पर देख लीजिएगा। अगली इकाई है इकाई नंबर पाँच, पाठ्य पुस्तक एवं शिक्षण विधियाँ। पहला प्रश्न है इसमें, कार्बन डाइऑक्साइड का वायु में प्रतिशत है तो जीरो दशमलव जीरो तीन तीन प्रतिशत है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भूमि के कटाव के लिए आवश्यक है भूमि पर अधिक वृक्ष लगाना। आप भूमि पर वृक्ष बहुत सारे लगा देंगे तो मिट्टी रुक रुक के जाएगी, ये अच्छा रहता है। अगला प्रश्न है, श्री सुंदरलाल बहुगुणा है तो ये पर्यावरणविद हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ओजोन परत में छेद के लिए उत्तरदायी पदार्थ है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को, ये भी आ सकता है, सभी को पता ही है पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संसाधनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है? औद्योगिक विकास हेतु। अगला प्रश्न है, पर्यावरण संतुलन के लिए सबसे अधिक कौन उत्तरदायी है? तो मनुष्य, मनुष्य ही है बस, और कोई उत्तरदायी नहीं होता। पर्यावरण के प्रकार हैं तो प्राकृतिक पर्यावरण है, सामाजिक पर्यावरण है, सांस्कृतिक पर्यावरण है, डी उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह कार्यविधि जो पूर्णतः लगन के साथ सामाजिक परिवेश में पूरा किया जाता है, तो वो जो होती है प्रोजेक्ट विधि कहलाती है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह विधि जिसके अंतर्गत छात्र अपने प्रयत्न और परिश्रम की सहायता से प्रयोग करके नवीन ज्ञान की प्राप्ति करता है, वो कहलाती है प्रयोगशाला विधि। ये सबसे अच्छी विधि होती है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह विधि जिसमें किसी वस्तु के बारे में खोजबीन कर परिणाम ज्ञात किया जाता है, वह अनुसंधान विधि कहलाती है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बारह है, वह विधि जिसके अंतर्गत छात्र अपने ज्ञान को प्रत्यक्षतः देखकर स्थायी एवं सुदृढ़ बनाता है कहलाती है भ्रमण विधि कहलाती है। आप कहीं घुमाने फिराने बच्चों को ले जाओ तो वो बारीकी से हर चीज़ को देखते हैं और उसके बारे में पूछते रहते हैं। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं तो सुंदरलाल बहुगुणा हैं, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पौधों के संकलन को कहते हैं तो हर्बेरियम कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है तो रिकेटस होता है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। पृथ्वी की वार्षिक गति है तो वो तीन सौ पैंसठ दिन में पूरा होता है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधन कौन सा नहीं है तो मकान नहीं है।
मकान खुद से बनाए जाते हैं, कृत्रिम संसाधन में आ जाएगा। भेड़ा घाट प्रसिद्ध है तो ये संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये सारे आंसर हैं, इसके मैच कर लीजिएगा, डाउट लगे तो देख लीजिएगा। अगली इकाई है इकाई नंबर छः, kaksha Yojana avam mulyankan. पहला प्रश्न है, भ्रमण निम्न विधि का उदाहरण है, आगमन विधि। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, सामान्य से विशिष्ट की ओर किस शिक्षण विधि में अपनाई जाती है? तो ये सामान्य से विशिष्ट की ओर निगमन विधि में अपनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। अगला प्रश्न है, कुमारी हेलेन पार्सबस्ट ने निम्न विधि का निर्माण किया था। तो इन्होंने डाल्टन प्लान विधि का निर्माण किया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, हरित ग्रह गैसों की सूची में निम्न में से कौन सी गैस नहीं है? तो मीथेन नहीं है। ऑप्शन नंबर डी सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प शिक्षण प्रक्रिया का अंग नहीं है? तो कक्षा कक्ष नहीं रहेगा। ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा प्रोजेक्ट क्रियात्मक शोध नहीं है? तो कक्षा कक्ष की सुंदरता। ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों में पर्यावरणीय बहुउद्देशीय ज्ञान निम्न विधि से प्रदान किया जा सकता है। क्विज प्रतियोगिता। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, कौन सी प्रतियोगिता सभी के लिए संभव नहीं है? तो कठपुतली मंचन, ये सब कोई नहीं कर पाता है, कुछ ही लोग कर पाते हैं जो कठपुतलियाँ को नचा सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। ये सारे आंसर हैं, मैच कर लीजिएगा। मिलते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का दिन शुभ हो।